नमस्कार दोस्तों, देखिए कल ही अमित शाह यानी कि शनिवार को अमित शाह इंडिया टुडे के कॉन्क्लेव में बोल रहे थे बेंगलोर में, जो कर्नाटक चुनाव के संदर्भ में था। और उस कॉन्क्लेव में अमित शाह ने अपने इंटरव्यू के दौरान पाकिस्तान, खालिस्तान, अमृतपाल सिंह इसके बारे में बड़ा विस्तार से बोला। और अमित शाह का जो बयान था वहाँ का, जिस तरीके से उन्होंने बातचीत की, उसे देखने के बाद मुझे इतना स्पष्ट हो गया था कि अमित शाह अगर खालिस्तान के मुद्दे पर कुछ बोल रहे हैं तो निश्चित रूप से कुछ गंभीर, कुछ सीरियस होने वाला है। और देखिए, आज रविवार की सुबह हम सब सोकर उठे तो खबरें चल रही हैं सोशल मीडिया पर कि अमृतपाल सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है। अमृतपाल सिंह को मोगा से गिरफ्तार किया गया है, उस गांव से गिरफ्तार किया गया है जहां से उसका आदर्श भिंडरावाला बिलोंग करता था। वो पहले एक गुरुद्वारे में आया, वहां पर उन्होंने लोगों को स्पीच दी और उसके बाद पुलिस आकर उसे अरेस्ट करके चली गई। अब सबसे बड़ी खबरें तो ये हैं इस पूरे प्रकरण को लेकर कि क्या अमृतपाल को सरेंडर कराया गया या अमृतपाल को गिरफ्तार किया गया। इस पर इस वीडियो में विश्लेषण करने की कोशिश करूंगा, लेकिन मैं आपको पहले अमित शाह के उस इंटरव्यू के बारे में बताऊंगा। देखिए, अमित शाह ने उस इंटरव्यू में ये कहा था कि अमृतपाल सिंह को गिरफ्तार करने की कोशिशें जारी हैं और उन्होंने ये भी कहा कि पंजाब में कोई खालिस्तान लहर नहीं है। यही सवाल उनसे पूछा गया था कि क्या पाकिस्तान समर्थक आतंकवादी या फिर जो दूसरे संगठन हैं वो खालिस्तान से रिलेटेड जो चीज़ें चल रही हैं उनको दोबारा से बढ़ाने में सफल रहे हैं, क्या खालिस्तान को लेकर कोई लहर चल रही है? इस बारे में जब उन्होंने सारी बातें जान, जानने की कोशिश की थी तो उसके जवाब में अमित शाह का ये बयान आया था कि देखिए कोई लहर नहीं है और इन चीज़ों को बिना वजह ना बढ़ाया जाए। उन्होंने कहा कि राज्य में जो भी स्थिति है उस पर केंद्र सरकार कड़ी नज़र रख रही है और उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार ने भी इस बारे में अच्छा काम किया है और केंद्र ने उनका पूरा सहयोग किया है और भगोड़ा अमृतपाल सिंह जल्द सलाखों के पीछे होगा। शनिवार को अमित शाह का यह बयान आया और देखिए रविवार की सुबह अमृतपाल सिंह गिरफ्तार हो जाता है। देखिए, इस पूरे प्रकरण को लेकर मैं बताऊं कि अमित शाह ने एक बात और भी कही इस इंटरव्यू में। उन्होंने कहा कि कभी-कभी ऐसा होता है कि वह पहले खुलेआम घूमता था, लेकिन अब वो अपनी गतिविधियों को जारी नहीं रख पा रहा है। उनका कहने का मतलब ये था कि उन पर इतना दबाव केंद्रीय एजेंसियों ने मिलकर, पंजाब की पुलिस ने मिलकर अमृतपाल सिंह पर बना दिया है कि वो अब छिपता फिर रहा है। शुरुआत में तो उसने अपने सोशल मीडिया पर तस्वीरें भी डालनी शुरू की। शुरुआत में वो अपने वीडियो भी डाल रहा था कि देखिए मैं कहाँ घूम रहा हूँ, आज़ादी से घूम रहा हूँ। दिल्ली में रहने तक की उसकी खबरें आई थी, बहुत सारी चीज़ें आई थी, अपने दोस्तों के साथ ड्रिंक करते हुए उसकी तस्वीरें आ गई थी, वीडियोज़ आ गए थे। लेकिन अमित शाह ने कहा कि अब उस पर इतना दबाव बढ़ा कि उसे छिपने के लिए मजबूर होना पड़ा। वैसे मैं आपको बता दूं कि अजनाला के थाने पर जब उसने अपने समर्थकों के साथ धावा बोला था, ये घटना थी दोस्तों 23 फरवरी की और लगभग अब सैंतीस दिन के बाद उसे अरेस्ट किया गया है। इस बीच बहुत कुछ हुआ। 23 फरवरी को जब ये घटना हुई थी तब उसी समय सबके कान खड़े हुए थे कि बताइए, एक थाने में घुसकर अपने समर्थकों को छुड़ा रहा है खालिस्तान समर्थक। तो ये सारी जो चीज़ें हैं केंद्र के नज़र नज़र में आई थी। पुलिस को, पंजाब की पुलिस को ऐसा लगा था कि ये तो हमारा अपमान हो गया कि हमारे जो सीनियर ऑफिसर्स हैं उनको एक तथाकथित जो अलगाववादी टाइप का व्यक्ति है वो थाने में बुलाता है और उनसे अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस पर डील करता है कि मेरे आदमियों को आपको छोड़ना होगा जिन्हें आपने बिना किसी धारा के या गलत धाराओं में पकड़ा हुआ है। तो पंजाब पुलिस बड़ा अपमानित महसूस कर रही थी और इसी सिलसिले में 2 मार्च को भगवंत मान जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के, उन्हें बुलाया था अमित शाह ने दिल्ली में और दोनों के बीच बातचीत हुई। उसमें अमित शाह ने साफ-साफ भगवंत मान को समझा दिया था कि मान साहब, ये काम ऐसे नहीं चलेगा जिस तरह से आप कर रहे हो, इतनी ढिलाई से काम नहीं चलेगा, वरना फिर ये लोग घुस जाएंगे आपके मुख्यमंत्री के आवास पर भी, तो आप लोगों को इन्हें संभालना होगा अभी से ही। तब भगवंत मान की आंख खुली थी। पंजाब पुलिस को जागृत किया गया था कि भाई जाइए और अपना मान सम्मान बचाइए। और फिर उसके बाद पंजाब पुलिस जो है तन मन धन से लगी और जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं केंद्रीय, वो सब की सब सक्रिय हुई और जितने भी आयोजन हुए पिछले एक डेढ़ महीने के दौरान पंजाब में भारी केंद्रीय फोर्स भेजी गई कि वहाँ पर ये इसके समर्थक कोई गड़बड़ ना कर सकें। इस पर पल पल की नज़र रखी गई, इसको ट्रेस किया गया, ट्रैक किया गया, तब जाकर इसने सरेंडर करने पर सहमति जताई। लोग ये सोचते हैं कि सरेंडर करना एक बहुत बड़ी जीत की बात है, जीत की बात नहीं है। दरअसल इसकी स्थिति इतनी ख़राब कर दी थी कि इसके सामने सरेंडर करने के अलावा चारा कोई बचा ही नहीं था। कुछ दिनों पहले तो 15-20 दिन पहले तो इसने कहा था कि मैं जो कोई उत्सव था, शायद बड़ा उत्सव था किसी, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, कोई सिखों से जुड़ा हुआ कोई बड़ा उत्सव आया था, तब उस अवसर पर इसने कहा था कि मैं गोल्डन टेम्पल में जो कार्यक्रम होने वाला है हरमिंदर साहब में, उस अवसर पर मैं सरेंडर करना चाहता हूँ। पंजाब पुलिस ने साफ मना कर दिया। होम मिनिस्टर ने साफ कहा कि इसको हीरो मत बनाओ, इसको ऐसी जगह से बिल्कुल मत पकड़ना जहां पर हजारों की भीड़ हो, ये लोग कुछ भी कर सकते हैं, तो इसलिए इसको इस कंडीशन में लाओ कि ये चुपचाप सरेंडर करने के लिए राजी हो जाए। और उसको राजी किया गया। और फिर उसके बाद आज सुबह ये घटना हुई जिसमें आ, मैं आपको बता दूं कि इसके बारे में जो मेरे पास मालूमात आए हैं, मैंने जानकारी की पंजाब में एक पत्रकार साथी हैं, उन्हें फ़ोन घुमाया, उन्होंने कहा कि हर्ष जी हमें भी ज़्यादा जानकारी इस बारे में नहीं मिल पाई है, लेकिन बात ये जानकारी मिली है कि अमृतपाल को मोगा का रोड़े वाला गुरुद्वारा है, जहाँ से बताया गया कि जो वहाँ के पूर्व ग्रंथी हैं उन्होंने पुलिस के साथ कोऑर्डिनेट किया कि अमृतपाल सिंह यहाँ आने वाला है और आप इसको यहाँ से अरेस्ट कर सकते हैं। उससे पहले जो ये बताया जाता है कि अमृतपाल सिंह ने यहाँ पर एक वीडियो जारी करके अपनी एक स्पीच भी दी थोड़ी सी। उस वीडियो क्लिप को पहले वायरल किया गया ये दिखाने के लिए मैं कितना बड़ा हीरो हूँ और मैं भिंडरावाले को अपना आदर्श मानता हूँ, ये वो सब इस तरह की बातें इसने कही। तो ये सारा घटनाक्रम चला और पूरे इस मामले में आपको बता दूं कि सबसे सेंसिटिव चीज़ क्या थी दोस्तों। इस मामले में सबसे सेंसिटिव चीज़ ये थी कि इस शख्स ने जब अजनाला से अपने समर्थकों को थाने से छुड़ाया था तो उस समय इसने एक बहुत जोश में आकर एक बात कह दी थी कि देखिए जिस तरह से इंदिरा गांधी को सबक सिखाया था खालिस्तान समर्थकों ने, उसी तरीके से अमित शाह को भी सबक सिखाया जा सकता है। एक तरह से अमित शाह को सीधे चैलेंज कर दिया था या अमित शाह को मार डालने की धमकी दे डाली थी। और उसी के बाद केंद्र सरकार ने, केंद्रीय एजेंसियों ने यह तय किया था कि अब इस शख्स को बख्शा नहीं जाएगा। अभी दो दिन पहले ये भी खबर आई थी कि इसकी बीवी जो है वो पंजाब से वो जाने वाली थी कहीं विदेश, एयरपोर्ट पर उसको ट्रेस कर लिया गया, उसे कहा जाइए अपने गांव जाइए। हालांकि इसे लेकर कुछ मीडिया के सेक्शंस ने हंगामा भी बचाया कि साहब उसकी बीवी को रोक लिया गया। अरे भाई, एक आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त आदमी है, उसकी पूरी फैमिली, उसके पूरे जान पहचान के लोगों पर तो नज़र रखती ही है पुलिस या कानून नज़र रखता ही है, उसको कैसे विदेश जाने की अनुमति दी जा सकती थी जबकि उसका पति अभी कानून की गिरफ्त में नहीं आया है। और अक्सर ऐसा तो होता ही है कि जब किसी अपराधी को पकड़ना होता है तो उसके परिजनों पर दबाव बनाया जाता है कि आप सरेंडर कीजिए, नहीं तो आपके परिजनों को भी परेशान किया जाएगा। तो यही सारी चीज़ें हुई थी और इसी वजह से अमृतपाल सिंह आज सरेंडर कर रहा है। तो ये सब चीज़ें मिक्सअप हैं, इसे कतई भी ये मत माना जाए कि अमृतपाल सिंह एक हीरो की तरह सरेंडर हुआ है। उसकी हालत वो कर दी थी कि वो अपनी चूहेदानी में घुस गया था और उसको बाहर निकलने की हिम्मत नहीं हो पा रही थी कि वो बाहर कैसे निकले, और उसके सामने ये परिस्थितियां क्रिएट कर दी गई थी कि अब तुम्हारे पास सरेंडर करने के अलावा कोई और चारा बचा नहीं है। अब खबर ये आई जा आ रही है कि उसको यहाँ से एयरफोर्स के स्टेशन पर ले जाया गया। मेरे ख्याल में शायद कहाँ ले जाया गया है, शायद इसे जो अभी तक जानकारी आ रही है उसमें ये जानकारी आ रही है कि शायद इसको वापस इसको डिब्रूगढ़ भेजा जा रहा है। आपको बता दूं कि डिब्रूगढ़ में जो है इसके कुछ जो समर्थक हैं, खालिस्तान समर्थक, उनको अरेस्ट किया गया था। असम की जो डिब्रूगढ़ जेल है वहाँ पर चार पांच लोग रखे गए हैं। तो फिलहाल जानकारी यही है दोस्तों कि अमृतपाल ने केंद्रीय एजेंसियों और पंजाब पुलिस के दबाव में आकर आज मोगा में एक गुरुद्वारे में सरेंडर किया और फिर उसको अरेस्ट करने के बाद वहाँ से बाई एयर ले जा रहा जा रहा है अमृतसर। अमृतसर से शायद उसे डिब्रूगढ़ असम ले जाया जा रहा है और उससे आगे की पूछताछ होगी। इस मामले में जो भी अपडेट होगी मैं आपको देता रहूँगा। आप जुड़े रहिए मेरे साथ। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।